खादर और बांगर मिट्टी में अंतर लिखना है हमको। देखो जो दूसरा या तीसरे नंबर का प्रश्न के बारे में हमने चर्चा किया था ना, वहां पर हमने देखा था कि जलोढ़ मिट्टी क्या होता है। नदियों के द्वारा जो मिट्टी बहा करके लाई जाती है उसको हम लोग जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। इतनी बातें तुमको समझाया था वहां पर हमने। तो नदियों के द्वारा जो बहाई ला, नदियों के द्वारा जो लाई गई मिट्टी होती है उसमें दो प्रकार की मिट्टी होती है, एक होता है नई जलोढ़ और एक होता है पुरानी जलोढ़। मतलब ये हो सकता है कि जो उससे पहले बहा बह करके आया हो पुरानी जलोढ़ हो गया, और जो इस बार बह करके आया है उसको हम लोग नई जलोढ़ बोलते हैं। ठीक है, दो प्रकार की मिट्टी है। जो नई जलोढ़ है उसको हम लोग खादर बोलते हैं, जो पुरानी जलोढ़ है उसको हम लोग बांगर बोलते हैं। आंसर तुम्हारे सामने है, देखते चलना। नई जलोढ़ को खादर बोलेंगे, पुरानी जलोढ़ को बांगर बोलेंगे। खादर के कणों कण जो है वो छोटे छोटे होते हैं और बांगर के जो कण है उसमें कंकर और बजरी की मात्रा ज्यादा होती है, मतलब यहाँ पर बांगर जो है उसमें कणों की मात्रा ज्यादा बड़ी होती है। खादर में जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है, जबकि बांगर में जल धारण करने की क्षमता कम होती है। ठीक है, खादर में पोषक तत्व ज्यादा होते हैं जिससे मिट्टी उपजाऊ बन जाती है, जबकि बांगर में पोषक तत्व कम होते हैं जिससे मिट्टी कम उपजाऊ होते हैं। हमने क्या कहा, एक बार हम फिर से बता दें तुमको। जलोढ़ मिट्टी को जो है ना, जो नदियों द्वारा मिट्टियां बहा करके लाई जाती हैं उसको जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। और जलोढ़ मिट्टी को दो भागों में बांटा गया है, एक नवीन जलोढ़ जिसको हम लोग खादर बोलते हैं, एक प्राचीन जलोढ़ या पुराना जलोढ़ जिसको हम लोग बांगर बोलते हैं। जो नवीन जलोढ़ होता है उसमें पोषक तत्व की मात्रा ज्यादा होती है, जो पुराना जलोढ़ होता है उसमें पोषक तत्व की मात्रा कम होती है। नवीन जलोढ़ के कण बड़े होते हैं और पुराने जलोढ़ के कण, नवीन जलोढ़ के कण छोटे होते हैं, पुराने जलोढ़ के कण बड़े होते हैं। नवीन जलोढ़ में जल धारण करने की क्षमता ज़्यादा होती है, पुराने जलोढ़ में जल धारण करने की क्षमता कम होती है। नवीन जलोढ़ में अधिक पोषक तत्व पाए जाते हैं, पुराने जलोढ़ में कम पोषक तत्व पाए जाते हैं। नवीन जलोढ़ अधिक उपजाऊ होता है, पुराने जलोढ़ कम उपजाऊ होता है। तो समझ में आ गया बात, बस यही लिखना है, कुछ ज्यादा ये नहीं है कि कुछ रटने वाली बात है। चार पांच बार पढ़ो ना, दिमाग में रखो, रिवीजन करो, फिर लिखने की कोशिश करो, आएगा आंसर, क्यों नहीं आएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।